हेलो फ्रेंड्स, मेरे सभी यूट्यूब फैमिली को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स तो आज इस शुभकामनाओं के साथ बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी, यूनिक रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। आप देख सकते हैं मार्केट में बहुत ही अच्छे फ्रेश ताज़े एप्पल आए हुए हैं, तो क्यों ना हम सीज़न की इस चीज़ों को स्टोर करके रख लें। जी हाँ दोस्तों, तो बनाते हैं आज apple jam. तो देख सकते हैं यहाँ पे apple jam बनाने के लिए हमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है और हम इसे स्टोर करके काफ़ी टाइम तक रख सकते हैं और बहुत ही हेल्दी ये होता है और बच्चे भी इसे बहुत ही चाव से खाते हैं। आप उनके टिफ़िन में भी इसको ब्रेड पे लगा के दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हैं, बड़े भी इसको खा सकते हैं। तो ये apple jam जो है हम सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं फ्रेंड्स। तो और हम हमेशा ये कामना करते हैं कि हमारी जो सेहत है वो बहुत अच्छी रहे सबकी। तो ये 2023 में मैं आशा करती हूँ हम सभी की सेहत बहुत ही अच्छी रहे, बहुत ही खुशहाल रहे और हेल्दी चीज़ें खाएं, अपनी सेहत का ध्यान रखें। तो आज ये apple jam बना के हम अच्छी सी शुरुआत करते हैं कि हम सभी पूरे साल, हर साल स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें, क्योंकि हेल्थ इज़ वेल्थ. जी हाँ दोस्तों, तो ये apple jam बनाने के लिए यहाँ मैंने ले लिया है लगभग एक किलो के करीब मैंने एप्पल ले लिए हैं। देख सकते हैं आप कि कितने फ्रेश ताज़े एप्पल मार्केट में आए हुए हैं, आपके यहाँ भी आते होंगे। तो बिल्कुल फ्रेश एप्पल ले लें और इसको स्टोर करने का ये सबसे अच्छा तरीका है कि हम इसका जैम बनाएं, बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे एप्पल ले लिए हैं। आपको जितनी क्वांटिटी में एप्पल लेना है बस आप उतनी क्वांटिटी में ले लें। बस करना ये है आपको इसमें बराबर का चीनी डालना है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर हमने एक के जी एप्पल लिए हैं तो हमें इसमें एक के जी ही चीनी डालना होगा। तो देख सकते हैं आप, बहुत आसान तरीके से आज मैं आपको बताऊंगी ये apple jam बनाना, जो कि हम महीनों स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो बहुत आसानी से हम सारे एप्पल को कट करके छील लेंगे। छीलने के बाद जो इसके बीज का पार्ट होता है, बीज होते हैं, उसे निकाल के सारे एप्पल को ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने के बाद हमें पीसना नहीं है, कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स। इसमें पानी की हम बूंद भी नहीं डालेंगे और बहुत ही अच्छा सा हम ये apple jam बनाएंगे। तो कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल यूज़ करेंगे। ऑयल फ्रेंड्स यहाँ पे आप घी या बटर या मस्टर्ड ऑयल ना यूज़ करें। मैंने तो यहाँ पे घी यूज़ किया है क्योंकि हमें घी का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अगर आपको घी का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है और जैम में घी का फ्लेवर आप नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पे वेजिटेबल ऑयल यूज़ करें। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक किलो एप्पल लिया है और लगभग एक किलो के करीब मैंने चीनी भी लिया है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जब भी हम कोई अचार या जैम बनाते हैं तो उस पर अगर नमक या चीनी की प्रॉपर मात्रा अगर हम नहीं डालेंगे तो वो हमारे ख़राब हो जाएँगे, जल्दी ख़राब हो जाएँगे। तो अगर आप चीनी कम डालेंगे तो आप कोशिश कीजिए कि हफ्ते में इसको निपटा लें। जी हाँ दोस्तों, हफ्ते के अंदर ही अगर आप इसको ख़त्म कर लेते हैं तो, तो अगर आप थोड़ी कम भी चीनी डालेंगे तो आपका चल जाएगा। लेकिन अगर आप महीनों स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसमें चीनी की मात्रा अच्छी सी डालें और ये महीनों आपकी चलेगा। तो ये एक ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ। और उससे भी ज़्यादा अगर आप लंबा इसको चलाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा सिट्रिक एसिड जो कि मार्केट में बहुत ही ईजी तरीके से अवेलेबल हो जाती है तो वो डाल लें। तो देख सकते हैं आप, एप्पल हमारा जो है हमने कसा हुआ एप्पल जो है भून लिया है अच्छे से। और भूनते भूनते चीनी डालने के बाद इसको 25 से 30 मिनट तक हमें सिम आंच पे पकाना है, चलाते हुए पकाना है। और चलाते हुए पकाते पकाते ये एकदम गाढ़े फॉर्म में आ जाएगा और आपको खुद फील हो जाएगा कि ये अच्छे से पक गया है। तो पकने के बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और फ्रेंड्स, इसे बनाना जितना मुश्किल नहीं है, इसको प्रिजर्व करना बहुत मुश्किल है। अगर आपने थोड़ी सी भी गलती कर दी ना, जार आपका गीला रहा या पानी का लगा हुआ रहा या अच्छे से साफ़ ना किया हुआ रहा तो आपका जैम जो है जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो बहुत ज़रूरी बात ध्यान देने वाली ये है कि जिस जार में आप इसको स्टोर करना चाहते हो उस जार को अच्छे से गर्म पानी में धो लें, धूप में रख के सुखा लें, अच्छे से कपड़े से पोंछ लें, तब आप इसमें जैम को स्टोर करें। जी हाँ दोस्तों, और एक बार ये जैम बनने के बाद आप इसको हफ्ते, दस दिन, पंद्रह दिन और महीनों भी आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये apple jam हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छा है और खाने में तो ये स्वादिष्ट है ही। आप इसको बिना ब्रेड के भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको इसका स्वाद, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी ये apple jam है। तो इस सीज़न आप भी ये apple jam ज़रूर बनाएं। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलें। मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं।
आप चाहें तो मेरी वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं आती है, और अगर आपको पसंद आती है तो आपकी जेब से एक रुपया नहीं जाएगा। और आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो ये देख सकते हैं आप, ये बच्चे बड़े सभी को ब्रेड पे स्प्रेड करके खुद से बनाया हुआ हाइजेनिक apple jam देंगे ना तो बहुत ही टेस्ट भी आएगा और हेल्दी तो ये है ही, क्योंकि जब हम घर में बनाते हैं तो हम बहुत ही अच्छे से ध्यान से साफ़ सफाई का ध्यान रख के बनाते हैं। कुछ भी हम इसमें केमिकली यूज़ नहीं करते हैं, तो ये एकदम बहुत ही फ्रेश एप्पल से बने हुए हैं। हमने कोई ख़राब एप्पल नहीं इस्तेमाल किया इसमें, तो ये बहुत ही हमारे लिए हेल्दी, टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली ये रेसिपी है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को यह रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और आप भी इस रेसिपी को बनाएंगे और रहेंगे स्वस्थ। जी हाँ दोस्तों, तो।